अब ये समझना बहुत ही मुश्किल हो गया है कि पुलिस जनता की हिफाजत के लिए या देश के आवाम पर जुल्म करने के लिए। ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि राजस्थान पुलिस की 112 नंबर बोलेरो गाड़ी ने मंगलवार रात डीग ज़िले में एक चार साल के मासूम को कुचल दिया। इस हादसे में मासूम की मौके पर ही मौत हो गई। कामा कस्बे के धीम्र मोहल्ले में हुए इस हादसे के बाद पुलिसकर्मी मौके पर रुके तक नहीं। उल्टा उन्होंने गाड़ी तेज भगा दी और वहाँ से फरार हो गए। स्थानीय निवासी विशाल ने बताया कि एक कार्यक्रम के दौरान मेरी बड़ी बहन अपने बेटे कृष्णा को लेकर आई हुई थी। रात में मेरा भांजा कृष्णा मकान के बाहर खेल रहा था। तभी अचानक 112 नंबर पुलिस की बोलेरो गाड़ी आई और मासूम कृष्णा को कुचलती हुई निकल गई, जिससे उसकी मौके पर ही मौत हो गई। गाड़ी को जब हमने रोकने के लिए आवाज़ दी और उसके पीछे दौड़े तो ड्राइवर ने रफ्तार बढ़ा दी और वहाँ से फरार हो गए। बच्चे की मौत के बाद परिजनों का रो रो कर बुरा हाल हो गया है। इस हादसे से गुस्साए परिजनों ने कामा पहाड़ी रोड पर जाम लगा दिया। इसकी सूचना जैसे ही तत्कालीन थाने तक पहुँची तो कामा सर्किल पुलिस के अधिकारी मौके पर आए और उन्होंने परिजनों से बात कर कर जाम को खुलवाया। साथ ही दोषी के खिलाफ कार्रवाई करने का आश्वासन भी दिया। परिजनों का आरोप है कि गाड़ी चलाने वाला पुलिसकर्मी नशे में था, उस गाड़ी में और भी पुलिसकर्मी बैठे हुए थे, लेकिन किसी के भी दिल में रहम नहीं आया। जब कामा डीएसपी धर्मराज से इस संबंध में बातचीत की तो उन्होंने कहा कि 112 नंबर पुलिस की गाड़ी ने मासूम को कुचला है। वह किस थाने की है, हम उसकी जाँच कर रहे हैं। हादसे वाले जगह के आसपास लगे सीसीटीवी फुटेज देख रहे हैं, क्योंकि अधिकतर थानों पर 112 नंबर गाड़ी उपलब्ध है। ये जाँच का विषय है कि किस गाड़ी से यह दुर्घटना हुई है, इसमें जो भी दोषी है उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। लेकिन अब सवाल ये है कि अगर देश की आवाम मुश्किल में हो तो किससे मदद की गुहार लगाए? पुलिस से, जो खुद जनता पर जुल्म कर रही है। इसी तमाम और खबरों के लिए देखते रहिए The Nagari News में शेख जोया।